पढ़ने में आगे लिखते हैं आप, यदि गुरु या शिष्य में किसी का देहावसान हो जाए तो किसी सूक्ष्मतर तल पर उनका संपर्क बना रहता है और गुरु क्या तब भी उनकी सहायता करते हैं? मैंने इस बात का उत्तर दे दिया है, इस फेर में ना पड़ें। कहने को बातें बहुत कही गई हैं, कही जाती रहेंगी, लेकिन वो हमको भटकाने का काम करेंगे। जब गुरु का देहावसान हो जाए तो गुरु अगर बहुत संवेदनशील हो, माँ जैसा हो, तो यही व्यवस्था करके जाए कि फिर कोई संभालने वाला हाथ मिल जाए, सूक्ष्म के सहारे ना छोड़ जाए, क्योंकि वो आएगा नहीं। और शिष्य का देहावसान हो जाए तो गुरु अगर ये सोचते सोचता बैठा रहे कि अब हम उधर भी उसको सब गाइड करेंगे, तो ये खेल का हिस्सा हो सकता है, एक प्ले का हिस्सा हो सकता है। और कभी-कभी खेल भी जरूरी होते हैं किसी किसी विशेष परिस्थिति में किसी को गाइड करने के लिए। लेकिन अगर गुरु को ये भ्रम हो जाए कि हम इसको गंभीरता से ले रहे हैं और सचमुच में ऐसा कर रहे हैं, तो वहां पर जो है गड़बड़ है। कई गुरु लोगों को मैं जानता हूं, वो बहुत सारे खेल कर लेते हैं, बहुत ही महान, संवेदनशील, प्रेमपूर्ण गुरु रहे हैं, लेकिन वो जानते बूझते हुए वो खेल करते हैं, वो भ्रम में नहीं होते। और अपने देहावसान के बाद तो वो कोई झंझट खड़ा नहीं करते, खड़ा करना भी नहीं चाहिए, सब विसर्जित कर देना चाहिए, सब विसर्जित हो जाना चाहिए, सूक्ष्म की चिंता नहीं करनी है। इस क्षण का सम्मान करिए और जो इस क्षण में घटेगा वही मूल्यवान है। इस बात को जितना जल्दी हो सके सब सीकर समझ लें तो उनके लिए बेहतर है।